नमस्का दोस्तों इनके आयू 33 years plus 9 मन्त की हो चुकी है इनके जीवन के उतार च्राव देखते हैं इनके जीवन रेखा पर बहुत सारा disturbance है एक certain age के बाद ही इनको जीवन में अच्छी सफलता मिलेगी तब तक इनके जीवन में संगस रहेगा रहेगा और रहेगा आर्थिक है तो वेक्टी समस्दार होता है और जीवन में जो opportunity आती है उसे grab करके आगे बढ़ता है यह पूरा squarely spam है ऐसे लोग महती होते हैं और मैनत करके अपने जीवन को सफल बनाते हैं अंगुटा थोड़ा सा tilt हो रहा है तो मित्रता पूर वैवार होता है फैले नुकिल है तो का अरे करपती जीत होती है सेकेंड फैले नॉर्मल है मांसल कम है तो कंप्रोमाइज नेचर वेक्टी का रहता है उंगलिया छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज्यादा रहेगी और फास्ट नीने लेते हैं सुरी के उंगली बढ़ी है यह वेक्टी को हिम कमेंटेशन, फाइलिंग, चीजों को संबाल कर रखना, याजशक्ती, मनी मेनेजमेंट, एकाउंट, यह सारी चीजों मैं वेक्टी एक्सपर होता है अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते है बुद्परवत पर भहुत सारी खड़ी लाइन है यह लोग डूचार भाश के जानकर होते, बुलने ना आये तो समझ में तो आती है यह लाइने बिजनेस सेंस भी देती है, सुन्दरता भी देती है पर यहाँ पर देखो यह बुद्परवत यहाँ से थोड़ा सा खड़ा है ऐसे लोग अपने मन की बात जो करनी चाहिए वो टाइम पर नहीं कर पाते चाहिए वो बिजनेस मीटिंग में हो या पारिवारिक मीटिंग में हो, उसके बाद याद आता है और यह पाट उभारो तो नाम के प्रति बहुत जागरुक होता गटती यहाँ पर इनके यस्टेंड भी है छोटे मोटे स्क्वेर भी है यह मल्टि सीटे का काम इनके जीवन में करेंगे इनके हाथ में तो ट्रैंगल भी है वीदे से धन प्राप्ति का योग भी इनके हाथ में है और ये जिस तरह का काम करते हैं, उसमें विदे से अन करना बहुत आसान है, बहुत सारे स्क्वेर हैं, और ये लोग जिनके स्क्वेर होता है, वो लाजर देन लाइफ जीते हैं, यानि अपनी जो इंकम होते हैं, उससे अच्छी तरह रहते हैं, आसपास के लोगों को लगता ह इनके क्या प्रॉब्लम है इनके तो सब बल्ले बल्ले है अभी इनकी साइन देखते हम एक यहाँ पर साइन है एक नाड़ी का रेखाम है यहाँ पर बनी हुई है यह किस जगह पर है और एक यहाँ पर भी है एक पत्ली सी साइन यहाँ पर भी है और एक बढ़िया साइन इस जगह पर है यहाँ पर विद्यारेका बनी है तो रेखते को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और लोग इनको पूच पूच कर काम करते हैं जैसे जैसे उम्रागे बढ़ेगी ज्यादा लोग पूच पूच कर काम करें छोटे छोटे जो स्क्वेर दिखते हैं यह पूच्थे नहीं जमीन ज्यादात के योग बनाते हैं इनका शानी परवत काफी उत्तम है तो अलस क्या होता है व्यक्ति को पता ही नहीं होता और यह लाइन भी इनको गुसार दिलाती है खड़ी लाइन है कितना भी बड़ा आर्थिक नुक्सान जाए नाम खराब नहीं होता एक लाइन दो लाइन तीन लाइन चार लाइन यह व्यक्ति को मल्टिपल इंकम के सोर्च देती है पामिष्ट्री एस्ट्रोलोजी इस्तर के मिष्ट्री साइंस में ध्यान जाता है सेव अभावी और धार्मीता यह सारे गुण व्यक्ति को मिलती है और इनका जुपिटर माउंड देखे यह शनी परवत की रफ नीचे की तरफ तिल्ट हो रहा है अतिक्रमन कर रहा है तो ऐसे लोगों को भी पारिवारिक और सांसारिक समस्याय सताती है सांसारिक यानि हस्बेंट वाइफ के बीच में प्रॉब्लम अगर सर पे बच्पन में जोड से लगाओ तो नहीं होता नहीं तो दोनों समस्याय सताती है और परिवार के लोगों में अच्छा घासा एक्सपेंस होता है अनुन मंगल भी विवस्तित है तो सारे के उख जाना पर प्रॉब्लम नहीं है पर चिंता रेखा है बहुत है तो थोड़े चिंतित सभाव के विक्ति होंगे बाहरी मंगल अच्छा है जब किसे से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे सामने वाला कंफर अबन फिल करता है और संकट के समय वेक्ति हैं अपने लेवल पर संकट का थामना करता है यह लाइन अगर माइंड लाइन से निकलेगी अपनी यह किताब भी छाप सकते हैं इस तरह का योग भी बनता है और मैं विडे से धन प्राप्टि का योग मैं बता रहा था कि यहां पर क्लियर कट ट्रैंगल है यह कि यहां पर भी है और एक और मैंने देखा था यहां पर यह व्यक्ति को कवी बनाता है यह विडे से धन प्राप्टि के योग बनाता है और चंद्रपरवत अत्ती उत्तम है पानी अच्छा लगता है जुद से बनी हुआ स्वेच्छी लगती नीने शक्ती अच्छी होती नही नहीं चीजे करने का शोक होता है अच्छे परचेसर होते है अच्छे बारगेनर होते है इनके हाथ में शेर सटे की भरपूर लाइन है ये शौट ट्रम में अगर पैसा रुकाएंगे शेर मार्केट में तो काफी बेनेफिट होगा इनको पर अभी ने ये 39 के आसपास से ही अभी आप रुकाओगे तो पैसा डुब जाएगा अभी कुछ नहीं करना आपको 39 के एज के आसपास से ही आप ये काम करना और शुक्र परवत जैसा ये काम इंसान को चीए वैसा है अब हिष्दे रेखा इनकी भी जुपिटर से ही स्टार्ट हो रही है और ये जो लाइने नीचे जा रही है जिनकी इस दे रेखा गुरुपरवत से शुरू होती है ये लोग भाववक होते है भावनाव में निर्ने लेते लोग इनकी भावना का फाइदा भी उठाते पर इनका जो शभाव रहता वो एक तरह से देवदुज जैसा रहता है इनका किसी ने बुरा भी किया तो उसका यह लोग अच्छा ही करेंगे बुरा सोची नहीं पाती परिस्तर की हिर्दे रेखा से जो लाइन है जाती यह बहुत ज़्यादा लोगों की सेवा करते पैसा देते यह माइनस पॉइंट रहता है यह माप आपकी सेवा करने वालों के हाथ में रहती यह लाइन है अब माइनन को भी देखे तो पूरी यहां से चल कर सीधी जा रही है और आगे चल कर यह बैंड हो रही है तो जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धर्मिक्ता बढ़ती जाएगी इनमें सपने बढ़ते जाएंगे भावग होंगे भावग तो नहीं करती पर एक तरस से घर में किसी एक व्यक्ति के लिए काफी पजेसिव रहते यानि उस पर ज़्यादा बोल-बोल करते इस तरकी माइड नहीं वाले अब इनकी जीवन रेखा पर चले एच थर्टी वन में इनकी साधी हुई है ये देखें क्लियर कट लाइन नजर आ रही है यहां से आई लाइन और यह यहां टच कर रही है उसके पहले भी राहू रेखाए थी दो-तीन संगर्ष तो है इनके जीवन में उसमें कोई ना नहीं यह साधी के बाद भी रहू लाइन है यह देखें यह और यह 33 में भी साधी की लाइन है और 35 में भी है पर यह छोटी लाइन है 35 वाली और यह लग बग यह gam अगर यहाँ होगी तो साधी के आसपास कोई निर एंड अड अड अ गई होगा और यहाँ से निकलती होगी तो 33 के आसपास कोई निर अड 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 अ डे की डैथ हुई होगी ये एक 35 हुई और एक 39 में भी एक राव रेखा इनको डिश्टब करेगी और इनकी जो जिवन रेखा है देखिए आप ये यहां से ब्रेक हो गई यहां यहां और यहां से वापस स्टार्ट हो रही है इस जगह से और ये एज निकल रही है लगबग मेरे हिसाब से 39 के आसपास यहां से इनको जिवन में प्रोग्रेस मिलनी चालोगी और बीच में जो धन्रेखा बिगड रही है वो भी 39 के आसपास से ही स्ट्रॉंग बन रही है धन्रेखा तो दोनों से योग साथ में ही है फिर ये 41 में राव रिखाएगी इनको जिवन में और ये 41 के आसपास कट भी है अब इनके हिंक लगए हुँ पाम पर चलते है उसके बाद एक 46 में राव रिखाएगी 48.5 में आएगी ये भी बिना मनी ट्रेंगल वाला है हाथ है तो इनको भी परिशानी ज़्यादा होती होगी फिर 54 में राव रिखाएगी फिर ये 56 में है 58, 46, 48 के बाद 54, 54 से लेकर ये 56 यहां से छोटी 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 राव रिखा इनको आती रहेगी जीवन में और एक 70 के आसपास बड़ा आपशूट है इनको उसके बाद भी ये की मिनित है ये आपशूट 70 का नहीं है 70 का लगपदी है 56 से लेकर और साथ 56 से लेकर में एक सब्सक्राइब एक उपशूट है फिर 69 यहां 70 में एक उपशूट है और उसके बाद भी राव रेखा है और ये 73 के आफ पास है यह इस तरह से डिश्टब करती रहेगी छोटी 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 और बीच-बीच में आफशुट भी है अब धन्रेखा पर भी इनके कट है एक वर्तमान में कट है कोई पारिवारी खर्चा 33 या 34 के आफ पास फिर एक छोटा सा 38 में 41 में थोड़ा बड़ा है 45-43 में भी एक कट है अलग-अलग बिजनेस में यह इन्वेस्मेंट है 46 के आसपास 47 के आसपास कट है अब इनकी कट भी इतने कोई बड़े नहीं है कि बहुत ज़्यादा तकलिप आए पर है अब यहां तक धन्रेखा इनकी काफी उत्तम चल रही है इस पार्ट तक हैनि 35 तक इनकी धन्रेखा अच्छी है हो सकता है यह थोड़ी सी यहां तक हो और यहां से फिर इस एज तक विकास एकदम कमजोर रहेगा यह अब टू 39 तक 35 या 36 से लेकर 39 तक इतनी प्रोग्रेस नहीं रहेगी खर्च भी बढ़ जाएगा पैसा भी कम आएगा जीवन में उसके बाद इनकी धन्रेखा उत्तम होगी ग्रोथ मिलेगी वापस वहाँ से जीवन रेखा भी चालू होगी वो भी ग्रोथ देगी पर फिर ये एक 41 में एक आर्थिक कश्ट भी जाएगा उसके बाद अच्छी खासी ये लाइन चलेगी और एक नया व्यवसाय इनके जीवन में चालू होगा वो 43 से वो भी इनको काफी उत्तम फल देगा और फिर बुड़ा पे तक कोई प्रॉब्लम नहीं है खाली ये बीच का पिरियर्ड ये कम ग्रोथ वाला रहेगा यहाँ पर इंकम भी कम होगी एक्सपेंस बढ़ जाएगा फिर इंकम आजाएगी वेवसित काफी अच्छी इंकम आएगी फिर 41 में वापस रुकेगी पाच्छे महीने साथ महीने के लिए और कोई आर्थिक नुकसान भी जाएगा उसके बाद जो आर्थिक नुकसान का पिरियर्ड है मैं बता चुका हूँ और रहा सवाल रहो रेखा है इतनी स्ट्रॉंग है नहीं जो छोटी छोटी बताई है तो कोई टैंस लेने की जुरत नहीं है जो स्ट्रॉंग है वो पहले आप उससे गुजर चुके हो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्णों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद